भाई एक्शन इस हद तक मिल जाएगा और उसमें भी इतना रियलिज्म का तड़का,
मजा आया।
बिल्कुल भी उम्मीद नहीं थी। monkey man movie जो इंडिया में बैन कर दी गई थी, भाई नहीं करनी चाहिए थी मेरे हिसाब से, लेकिन इंटरनेट पर अपलोड हो चुकी है तो अपन ने जैसे तैसे movie को देख लिया है और अभी movie को review करने वाले हैं। भाई एक्शन की बात करूं तो ये है, क्योंकि वर्ड नहीं है भाई डिफाइन करने के लिए इस movie को। मसालेदार चटकारा जो देके जाता है ना, अनएक्सपेक्टेड, ठीक है कि एक बार के लिए ट्रेलर भाई प्रॉमिसिंग था और उम्मीद थी कि ऐसा ही कुछ मिलेगा, लेकिन ट्रेलर तो क्या ही था बाबा, वो बस ट्रेलर ही था और movie में जो इस हद तक खोल के मिलेगा, मतलब ब्रुटैलिटी की भी ये चरम सीमा होती है और उस चरम सीमा को भी इस बेहतरीन तरीके से दिखाया गया है movie में। भाई ऑल are awesome. अभी क्या करने वाले हैं review, इससे पहले क्या करना है, वीडियो को एक लाइक, नया हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। भाई monkey man movie अगर आपको कहीं ना कहीं मिल जाए तो जरूर देख लेना, क्योंकि movie में एक्शन का बाप मिलने वाला है। जॉन विक का इंस्पिरेशन जरूर मिलेगा, जॉन विक की याद जरूर आएगी, लेकिन भाई बहुत बहुत कुछ है। और सरप्राइजिंग फैक्टर ये है कि भाई पूरी movie इंडियन कास्ट है, इंडियन स्टोरी है, सब कुछ इंडिया से ही रिलेटेड है, बाहर का कुछ नहीं है। बस हाँ, इंग्लिश जरूर निकली और वही बस थोड़ा सा डिस्कनेक्ट करके जा रहा था बीच बीच में। कई बार movie के बीच बीच में जो स्टोरी I है वो उस हद तक टच करके नहीं जाती है, लेकिन जब भी एक्शन का पार्ट आया है भाई आपके ना होश उड़ जाएंगे। अगर आपने एनिमल movie देखी और एनिमल की एक्शन आपको बहुत पसंद आया तो भाई एनिमल का बाप मिलने वाला है इसमें बहुत हद तक। जॉन विक अगर आपने देखी है, 300 जैसी movie देखी जहां ब्रूटैलिटी की सारी हद पार होती है, भाई जॉन विक में वो वन मैन आर्मी और जिस हद तक वो उसे भी चोट लग रही है लेकिन आगे बढ़ते जा रहा है, मारते जा रहा है, वही काम monkey man अपना ये dev patel करके गया है। मेन लीड पर यही बंदा है, राइटर भी यही है, डायरेक्टर भी यही है, और what a direction, what a cinematography, all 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 are amazing, सभी कुछ बढ़िया था। एक्शन की तो जितनी भी तारीफ कर लूं भाई वो उतनी ही कम है। और रियलिज्म का जो तड़का डाला है, मतलब movie में कई बार ऐसा होता है कि भाई एक्शन movie में स्टोरी और लॉजिक का कोई काम होता नहीं है, क्योंकि बॉलीवुड की अभी बहुत सी movie ऐसी हमने देख चुकी है, लाइक बड़े मियाँ छोटे मियाँ अभी हम ताज़ी ताज़ी देख कर आए हैं, भाई एक्शन के नाम पर धब्बा थी वो movie. एंड सलार की ही बात कर लो, इन कंपेरिजन बेस सलार का भी अच्छा है, सब कुछ बढ़िया है, पर वहाँ पर लॉजिक आप लगाओगे तो बढ़िया नहीं है। लेकिन लॉजिक के साथ इस movie के साथ कंपैरिजन करूँ तो भाई इस movie में एक्शन जो है ना, इसे कहते हैं रियलिज्म का एक्शन। भाई जो सामने आपका हीरो है वो कोई भगवान नहीं है कि सामने जितने भी बंदे आए जा रहे हैं तुम उन्हें मारे जा रहे हो और उसे थकावट भी नहीं हो रही है, उसे चोट भी नहीं लग रही है। भाई प्रभास बाबा की movie में ऐसे ही काम होता है, लेकिन dev patel की movie में भाई दिखाया है कि वो भी एक नॉर्मल ह्यूमन बीइंग है बस वजह है और एक जुनून है, क्योंकि movie रिवेंज स्टोरी पर बेस है। भाई किसी की भी माँ को भी ऐसे ब्रुटैलिटी से मारा जाएगा बुरी तरीके से तो कोई भी आम इंसान के अंदर वो हनुमान वाली ताकत जनरेट हो जाएगी। और यस, वही चीज़ को अच्छी तरीके से दिखाया गया है कि भाई आपके पास एक सॉलिड वजह होनी चाहिए, क्योंकि हनुमान को भी नहीं मालूम था कि मेरे पास इतनी ताकत है, लेकिन जब उन्हें रियलाइज़ कराया गया तब जाके उन्होंने भाई पूरी लंका की आग लगा डाली थी। और वही काम dev patel भी करते नजर आए हैं। और ये जो डिवोशनल कनेक्शन दिखाया गया है बजरंग बली के साथ, हमारे हनुमान जी के साथ, वो भी दमदार था। बस बात यह है कि भाई movie में बहुत हद तक खोल के दिखाया गया है एक्शन के मामले में, और भी न्यूड सीन्स हैं एंड बहुत सेक्स वगैरह सीन्स भी आपको इसमें मिल जाएंगे। मतलब movie फुल हॉलीवुड से इंस्पायर करी गई है। एक सीन वो आता है जब एक्चुअल में मैन पावर की ज़रूरत होती है, बंदा जो है करीबन करीबन 18 से 20 गुंडों के साथ घिर जाता है, और लेकिन अपने यहाँ पर क्या होता है, अगर प्रभास भाई होते तो अकेले सबकी रेड मार देते, लेकिन dev patel जो डायरेक्शन यहाँ पर सेट करा है कि भाई मैन पावर की ज़रूरत थी तो उनके भी 5-6 साथी आए और उस भीड़ को मेंटेन करा, उन सारों की धज्जियां उड़ाई, तो ये जबरदस्त लॉजिक लगा। Then इसके बाद एक सीन और भी आया जो बहुत ब्रूटल था। सिंगल हैंड कॉम्बैट सीन चल रहा था जिसमें दोनों हाथ उसने विलेन के पकड़ लिए थे और चाकू जो है उसके गर्दन पे घुसा रखा था, लेकिन वो मर नहीं रहा था। तो क्या करते भाई साहब, उसकी गर्दन को तो रेतना पड़ेगा चाकू से। उसने क्या किया, अपने दांतों से उस चाकू को पकड़ा और वो रेत रहा था और वो खून के फव्वारे उसके मुंह पे निकल के आ रहे थे। तो आप समझ सकते हो कि ब्रुटैलिटी की क्या हद होगी भाई। जिसका दिल कमज़ोर है और जिन्हें ऐसी चीज़ें नहीं पसंद है, रिकमेंड करूंगा मत देखना ये movie, क्योंकि बहुत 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 हद तक खोल के दिखा रखा है इसमें। Then उसके बाद एक सीन वो भी दमदार इसमें ये लगा कि अंगूठा काटने वाला सीन, और अंगूठा कोई चाकू वगैरह से नहीं काटा भाई। जॉन विक में तो क्या था कि एक चाकू से काट दिया और सिंपल था। यहाँ पर भाई लोहे की ट्रे होती है, लोहे की ट्रे से पहले उसे मार दिया गया, then उसके बाद उसी लोहे की ट्रे से खट से अंगूठा काटा गया है। मतलब जॉन विक से इंस्पायर हुए हैं कि भाई जो भी चीज़ आपको सराउंडिंग में दिख रही है यूज एज ए वेपन, और उसने वेपन की तरह इस्तेमाल किया भी है। और लास्ट का जो फाइट सीन था भाई बहुत लंबा था, 25 से 30 मिनट तक के आसपास का। तो एक्शन के मामले में भाई जितनी भी तारीफ करूं उतनी कम है। 5 आउट ऑफ 5 स्टार मैं इसको movie को देना चाहूँगा भाई। एक्शन के मामले में स्टोरी भी दमदार थी। तो अगर आप ढूंढ रहे हो कुछ ऐसा तड़कता भड़कता देखने के लिए तो monkey man देख लेना, मिल जाएगी कहीं पर भी आपको। बाकी यहाँ तक पहुंच गए तो इसका मतलब वीडियो आपको पसंद आई है, पसंद आई तो लाइक कर दीजिए, नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। जय हिंद।